एक हाथी धेर सारा पत्थर इकठा कर लेता है और एक पत्थर को उस फल पर मारता है तो नहीं तूटता है उसके बाद नीचे जितना भी पत्थर दिखता है सब इकठा कर लेता है और गन की तरह चलाने लगता है सारा पत्थर लगता है लेकिन एक भी फल नीचे नहीं गिरता फिर छीकने वाली फूल को सुंध में डालता है और उल्टा खड़ा हो जाता है और जब छीकता है तो उपर चला जाता है लेकिन सिर्फ एक पत्ता तूडता है फिर गुस्सा हो जाता है और पेर को जोर से हिलाने लगता है फिर भी नहीं किरता है फिर एक तरकीब लगाता है और उपर जाकर तोड़ने की कोशिस करता है लेकिन नहीं तूटता फिर पेर पर ही चठ जाता है वजन ज्यादा होने से पेर तूट कर नीचे आ जाता है और सारा फल इकठा कर लेता है फिर छीकने वाले फूल सूंठ में आ जाता है और हाथी दूर चला जाता है